Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel PharmaRocks के YouTube एज़ुगेशन चैनल में आपका स्वागत है In today's video lecture, we will study in detail about the medicines for worms Worms की जिसको हिंदी में हम कहते हैं क्रूमी जिसको हम कहते हैं क्रूमी तो क्रूमी के इलाज के लिए के क्रूमी के करण जो अलग-अलग diseases होती है, complications होते है तो उसके इलाज के लिए हम कौनसे medicines वगरे यूज़ करेंगे तो वो जो medicines यूज़ होती है उसको हम कहते हैं क्रूमी नासक क्रूमी नासक, दवा और इंगलिस में उसका नाम है Enthalmatics तो pharmacology जो subject होता है pharmacy के अंदर तो उसमें हम ये Enthalmatics medicines के बारे में study करते हैं कि ऐसे medicines की जो यूज़ होते हैं इन्हें treatment of warm infection की जो worms के करण जो infection होता है worms के करण जो infection होता है उसको treat करने के लिए हम अलग-अलग Enthalmatics medicines यूज़ करते हैं जिसमें से आप ये title slide पर देख रहे होंगे कि albendazol का यहाँ यहाँ पर oral suspension देख रहे है यहाँ पर उसके tablets भी है as well as जो mabendazol है piprazin citrate है तो ऐसे यह अलग-अलग medications हम prefer करते हैं to treat this condition तो इसे के बारे में हम detail में सकने वाले हैं तो शुरू करते हैं आज के लेक्चर के अंदर the expert lecture by Amar sir Mr. Amar M. Rawal B.Farm M.Farm in Pharmaceutics PhD pursuing assistant professor and founder of PharmaRox pursuing the PhD from Gujarat Technological University I am Dhabad, Gujarat, India so thank you friends for being in a 1 lakh family of PharmaRox अब सबी के support के करण ही PharmaRox ने यह achievement को achieve किया है तो बहुत बहुत धन्यवाद है आपका कि आप सबी के support के करण हम यह milestone तक पहुचे updated रहे हैं Pharma Knowledge के साथ इसलिए subscribe करें चैनल press करें बेल आइकोन and never miss any video of PharmaRox PharmaRox का app available है तो आप वहाँ पे study material test series video lecture वगेर अक्सेस कर पाओगे तो अभी डाउनलोड कर यह PharmaRox Android अपन Google Play as well as Apple iPhone अपन App Store तो एन्थल्मेंटिक्स के जिसको हम कहते हैं क्रूमी ना सक्दवा तो एन्थल्मेंटिक्स और एंटी हेल्मेंटिक्स are group of एंटी पेरासाइटिक ड्रग्स जिसको हम कहते हैं हैल्मेंटिक्स एन अधर इंटर्नल पेरेसाइट फ्रॉम दे बॉड़ी आइदर स्टनिंग और किलिंग देम और विदाउट कोजिंग सिगनिफिकिंट डेमेज टू दे होस्ट तो यह ऐसे मेडिकेशन से के समझों कि यहाँ पे आप देख सकते हैं यह वाला हैल्मेंट जो है वो प्रेजन्ट है हैल्मेंट को हम दुसरे वर्ड में कहते है वाम तो यह वो जो वाम्स होते है वो हमारे specially जो GI ट्रेक के अंदर intestine के अंदर पाये जाते हैं ज़्या तर और वो क्या करते है वहाँ पे अपनी growth करते है और जो intestine की जो linings वगएरा है उनको damage करते है वहाँ पे infection करते है stomach infection भी होता है तो यह वाले जो हैल्मेंट से उनको हमारे body में से expel out करवाना जरूर है यहाँ पे आप जो यह देख रहे है तो उनको हमारी body में से expel out करवाने के लिए कि हमारी जो host है उसको damage किये बिना directly यह hell means यह फिर warm को हमारी body में से expel out कर देने के either by killing और either by stunning तो उसके लिए जो हम medications use करते है उसको कहा जता है enthyalmentics और हिंदी में उनको कहा जता है chromi नासक दवा chromi नासक दवा उसका दुसरा नाम है anti-helminthins कि जो ऐसे medications है कि जिनको anti-parasitic drugs भी कहा जता है और वो expel करते है parasitic worms कि hell means को from our body तो यह सबसे पहले important definition आपको याद रखने है या फिर concept याद रखना है कि जो hell means को remove करने के लिए हमारी body में से chromi को हमारी body में से remove कर देने के लिए completely जो हम medications use करते हैं उनको कहा जाता है enthelminthics और हिंदी में हम उसको कहते है chromi नासक तो जो warm infection होता है कि जो अलग-अलग worms होते हैं यहाँ पर देख सकते हैं tap warm है कि यह वाला जो warm है पूरा वो tap warm है उसके अलावा round warm होते हैं कि यह आप देख सकते हैं this is the round warm फिर जैसे hook जैसा safe होता है वैसे safe कि यह hook warm फिर यह vape warm kokidia and giardia तो जैसे बहुत सारे अलग-अलग worms होते हैं कि जिनके करन जो infection होता है उनको कहा जाता है warm infection और it is also called a helminth disease कि जो अलग-अलग helminths होते हैं worms होते हैं उनके कारण जो disease होती है उनको helminth disease भी कहा जाता है तो infection due to the helminths and parasitic worm call a warm infection or helminth disease so you may become infected with various worms by the following way तो अब बात यह है कि यह जो worm से उनका infection usually होता कैसे है तो एक तो समझे कि यह worms कोई contaminated food के अंदर present है और आप ऐसा food खा लेते है तो यह जो helminths है यह जो worms है वो आपके body के अंदर enter हो सकते है same like that water के contaminated water के contact में आए है आप और lake of personal hygiene क्या आपके अंदर कोई personal hygiene जैसा कुछ नहीं है completely lake है उसका के lake of personal hygiene के आप अपना proper hygiene जो condition जो हम कहते है personal hygiene maintain नहीं करते हैं चाहे आप food के अंदर हो या फिर water के अंदर या फिर आपकी lifestyle के अंदर proper आपका personal hygiene नहीं है या फिर आप एसे area के अंदर रहते है कि वहाँ पे इस तरह का जो personal hygiene बहुती कम follow की जाती है तो वो areas के अंदर आप जो है वो warm infections जो है वो आपको हो सकता है even हम कहें कि ऐसे surfaces के भी आप contact में आते कि जहाँ पे ये warmths present है कि इसी contaminated food है और contaminated को इसे surface है उसके contact में आते है और उसके करण आपके body के अंदर ये hell means समझो कि enter होते है आप personal hygiene नहीं रखती even आप समझो कि toilet या bathroom या बात्रूम यूज़ करने के बाद आप अच्छे सा आपके hand wash नहीं करते है कि no hand wash habit कि hand wash करने के आपके कोई habit नहीं है after using the toilet or bathroom तो ऐसे बहुत सारे ऐसे reasons है कि जिसके अंदर personal hygiene से जुड़े तो आप personal hygiene अपनी maintain नहीं करते तो उसके करण ये warm infection हो सकता है या फिर ऐसा contaminated food या water यूज हुआ है तो उसके करण भी ये warm infection आपको हो सकता है कि जिसके करण आगे जाके अलग-अलग helmet disease भी हो सकती है और warm infection भी हो सकता है कि जिसके हम देखे अलग-अलग worms यहापे हम देखे तो size में वो जो अभी बात की हमने की round warm है tap warm है वो size में इस तरह से काफी long भी हो सकते है कि जिससे आप कोई noodles देखते हो वेसी size के भी ये काफी लंबे होते है as well as कुछ छोटी size के भी होते हैं उसके अलग-अलग आप नॉमेन कल्चर्स देखे तो hymenolepis nana1 की जो cystode कहे जाते हैं फिर H deminata फिर tinia species होती है trichosomoid species होती की जो nematode type के है helminth फिर nematode type के अंदर ही ascaris lubricoids होते है कि ये उसके डायग्राम आप देख सकते हैं फिर ascaris lubricoids non-fertile egg और ये थे fertile egg trichuris trichura के eggs और toxocara के जो अलग-अलग nematodes हम कहेते हैं और cystode कहे जाते हैं कि जो एक type के है different different species के helminth ये सब भी responsible है helminth infection के लिए और समझे कि ये helminth का आपको infection होता है तो जो उसके sign and symptoms हम देखे तो person को abdominal pain होता है कि आपके abdominal में आपको काफी pain होता है because यहाँ पे ये आप देख सकते है कि ये जो helminth है वो आपके stomach के अंदर present है या फिर आपके abdominal cavity small intestine या फिर large intestine वहाँ पे ये present है उसके करण diarrhea भी हो सकता है nausea vomiting भी होते है कि जो हमारे gastrointestinal tract related diseases है फिर gas हो सकता है bloating हो सकता है उसके अलावा fatigue थाकान होगी आपको on explain weight loss आपका weight loss जो है वो काफी होता है and abdominal pain और tenderness तो ये जो symptoms जो है वो देखे जाते हैं और specially ये children's को भी ज्यादा affect करता है as well as elder age में भी वो affect करते हैं ये helminth but बच्चों के अंदर ये काफी problem रहता है helminth infection के तो उसकी अच्छे से treatment करनी ज़रूरी है तो warm infections के जो treatment के अंदर जो हम अलग-अलग medications यूज करते हैं उनको हम कहते है enzymatic medicines तो ये enzymatic medicines अलग-अलग doses form के अंदर अवेलिबल है like के उनके syrup अवेलिबल होते है as well as उनके suspension अवेलिबल है tablet doses form में अवेलिबल है as well as उनके capsule भी अवेलिबल है कुछ injection form में भी अवेलिबल है कि जो parentally हम यूज करते है तो यहाप आप देख सकते हैं कि जो pipe razine का syrup देख सकते है enzymatic उसके label पे ही लिखा है फिर Rx only कि जो prescriptions drug रहेगी albendazol oral suspension as per the IP और उसके अंदर लिखा है कि micronize albendazol single dose pack और यह suspension है इसलिए direction रहेगी कि sick well before use कच्चे से आपको sick करना पड़ेगा before the use फिर albendazol के tablets भी market भी available है कि जो Rx only रहेगा उसे अलबाद दुसरा popular medications की जो है mabendazol के tablets कि वो भी prescribe किये जाते है warm infection के अंदर तो detail में study करते है enzymatics की medicines for worms की chromine आ सकते है तो pharmacologically हम देखे उसके classification के according to be हम देखे as well as उसके spectrum के basis पे कि जो broad spectrum कि किसी भी type के helmet का infection है तो सबसे powerful and effective हम कहे है तो mabendazol है तो यहाँ पर हम देख सकते कि mabendazol के tablet की जिसकी strength है 100 mg तो वो broad spectrum है because किसी भी type के helmet के infection के लिए worm infection के लिए कि जाहे वो round worm है hook worm है किसी भी type के worms या helmet है उसको हमारी body में से expel out करने के लिए as well as उनको body में से remove करने के लिए वो proper effective है कि जिससे की round worm है hook worm, thread worm जितने भी अलग-अलग worm से सभी के लिए effective उसके लावा specially समझे कि आपको diagnosis करके पता चला है कि thread worm या फिर round worm का infection है तो उस वक्त पाइप्राजीन citrate पाइप्राजीन citrate के जिसका syrup form अवेलेबल है वो काफी effective रहता है as well as लेवा मिसल के tablets की जो ज्यादा तर effective है round worm के अंदर तो लेवा मिसल hydrochloride tablets as per IP या पर आप देख सकते हैं cedule H drug रहेगी वो इसलिए proper prescription और medical practitioner के advice के साथ ही आपको वो use करनी चाहिए तो RX only also next है enthelmatics के अंदर की जब आपको cystosomes helmenz के infection है तो उसके अंदर prazik quintal काफी effective रहता है तो ये एक pinpoint बनता है कि cystosomes का समझो के infection है enthelmatics helmenz में से तो कौन सा enthelmatics हम prefer करें तो that is the prazik quintal so here we can see the prazik quintal tablets as per the IP and this is also the RX only medications के proper prescriptions के साथ ही वो prefer की जाती है as well as second की जो river blindness के अंदर very very most IMP question for MCQs ivermectin here we can see ivermectin tablets उसका injection भी available है as per IP 3.15 weight by volume उसके अलावा हम देखे तो detail में आप study करते हैं कि for round warm की जो हम कहते हैं ascaris lubriquids तो उसके लिए mabandazol albandazol pyrantel piprazin लिवा लिवा मेंसल और ivermectin ये सब हमारे पास options रहते हैं कि जब समझे कि आपको round warm कि जिसको कहा जाता है ascaris lubriquids कि जो हमने आगे different different helmets देखे तो उसमें से समझे कि आपको specially round warm का infection है तो first choice तो mabandazol ही रहेगी because it is a broad spectrum बट समझे कि कि किसी को के अंदर mabandazol का resistance से वो effective नहीं है even albandazol से भी treat नहीं हो रहा है तो आपके पास pyrantel है pyprasin citrate levamisol livermectin के भी options available रहते है फिर hookworms का infection है तो hookworms के अंदर भी first choice तो mabandazol ही उसके बद second choice albandazol then pyrantel and levamisol जिसे antihelmentics कि जो anthelmentics जो हम कहते है वो हम use कर सकते है तो अब albandazol का यहाँ पर हम देख सकते है suspension say well before use because suspension रहेगा as per ip और rx only है और उसका single dose pack रहते है because एक ही time में आपको यह 10 ml जो है वो completely use कर लेना है कि use 10 ml कि use 10 ml at once एक ही बार use करना है single dose pack एक ही dose देना है 10 ml का तो इस टाइब के albandazol के syrup और suspension अवेलेबल होते है next is for thread warm कि जिसको enterobiles vermicularis जो कहते है तो उसके अंदर popular है pyrantel उसके अलावा mabandazol और albandazol के option है और फिर pipe resin के जिसके अंदर और पिर या फिर फिर चोईस रहते हैं कि आलबेंडाजॉल मेबेंडाजॉल वाइडली प्रिस्क्राइब होने वाले एंथलमेटिक मेडिकेशन से बट समझे को कोई प्रॉपर इवेल्यूसन होता है कि जब आप बलड टेस्ट करवाते हैं स्टूल टेस्ट करवाते हैं तो उस वक्त जब पता चलता है कि एंटेरोबाइलस वर्मेकुलारिस का ही इंफेक्शन है आपको तो उसके लिए हम पायरेंटेल को सबसे पहले प्रिफर करेंगे उससे ठीक नहीं होता फिर ब्रॉड स्प्रेक्ट्रम मेबेंडाजॉल तो है है वेसे ही स्ट्रोंगिलोइडस स्टार का रिस है तो उसके अंदर इवर्मेक्टेन हमारी चोईस फर्स्ट रहेगी और उससे ठीक नहीं होता तो फिर सेकंड दैट इस आलबेंडाजॉल तो आलबेंडाजॉल के टैबलेट्स की जिसकी स्ट्रेंथ रहती है 400 mg और आलबेंडाजॉल की जो स्ट्रेंथ रहेगा उसका 100 mg के टैबलेट्स फिर फॉर नेक्स्ट है की फॉर ट्राइची नेला स्पाइरालिस ट्राइची नेला स्पाइरालिस का इंफेक्शन है आपको तो आप रिफर करेंगे सबसे पहले आलबेंडाजॉल सेकंड रहेगा उप्सन आपके लिए मैं बेंडाजॉल का नेक्स्ट है फिलारियासिस की जिसको हम कहते है वुचेरेरिया बैन क्रॉप्टी और ब्रूगिया मलाई तो उसके अंदर डाई इथाईल कार्बा मेजिन डाई थाईल कार्बा मेजिन साइट्रेट कॉम्बिनेशन में लिवोसेट्रेजिन भी होता है कई बार और प्लेन भी डाई इथाईल कार्बेजिन साइट्रेट के टाबलेट्स की जो 100 mg स्ट्रेंथ में अवेलेबल है फिर इवेर्मेक्टिन और थर्ड चोईस है इसके अंदर आलबेंडाजॉल का तो सबसे पहले फिलारियसिस के लिए फर्स्ट चोईस डाइथल, कार्बेमेजिन सेकंड इवेर्मेक्टिन और थर्ड आप्शन में हम प्रिफर करेंगे फिर आलबेंडाजॉल फिर जो टैफ वाम्स होते हैं स्पेसली जब टैफ वाम्स का इंफेक्शन है तो और उसके जो नाम है कि H नाना जो हमने अभी कहा था हिमे नो लैपिस नाना फिर टीनिया सोलियम या फिर टीनिया सैगी नाटा है तो उसके अंदर फ्राजी क्विंटल फ्राजी क्विंटल के जो टैबलेट्स फिर निकलोसामाइड या पर हम देख सकते हैं कि निकलोसामाइड के टैबलेट एंड तीसरा ओप्शन हमारे पास है albendazole का फिर for hydrated disease के लिए very very most IMP question कि जब hydrated disease होती है helmin's के कारण तो उसके लिए albendazole that is the first and second choice that is a mabendazole कि जिसके अंदर ichinococos, granulolus और ichinococos multi locularis का जो infection होता है ये worms के करण तो ये enzymatics medicines की जो worms के लिए हम use करते कि medicines for your worms या फिर crumina sac तो government जो हमारा बारत सरकर का जो health department है वो भी काफी इसके लिए support करता है कि यहाँ पर हम देख सकते अलग-अलग posters की जो बारत सरकार की जो अलग-अलग missions के अंतरगत की national health mission है national rural health mission या फिर national de-warming programs या नेशनल de-warming day तो उसके अंतरगत क्रूमी से मुक्ती बच्चों को सकती फिर क्रूमी संक्रमन से मुक्ती पाए तो उसके लिए de-warming days और de-warming की जो दवाईः जो हम कहते है क्रूमी नासक दवाईः कि जिसके अंतर special अलग-अलग-अलग-अलग-अलग की एक दवाई खिलाए और क्रूमी से मुक्ती दिलाए तो जो school होते है आंगनवाडी के अंतर होते है वहाँ पे ये medicines को निसुल्क जो है वो खिलाई जाती है free of cost कि यह दवाई जो है वो जो भी बच्चे होते है उन सभी को albendazol की जो medication से वो दी जाती है कि स्कूल और आंगनवाडी में जो रास्ट्रिय क्रूमी मुक्ती तो उसके लिए अलग-अलग days भी celebrate किया जाती कि क्रूमी से मुक्ती बच्चों को सकती वेसे tagline के साथ National Dewarming Day Kit के जिसके लिए proper ये personal hygiene के लिए as well as जो medication से जो tools वगिरा है वो फिर आप देख सकते कि National Dewarming Day के campus चलाई जाते है स्कूल और आंगनवाड़ी के अंदर और बच्चों को जो है वो अलबेंडाजॉल खास खिलाई जाती है तो government भी काफी इस तरब के प्रोग्राम्स करके awareness पिलाते कि जिसके करण ये छोटे बच्चों के अंदर या फिर जो स्कूल और आंगनवाड़ी के अंदर होते है उनके अंदर ये कोई हैलमेंथ के कोई infection ना रहा है और उनसे completely मुक्ती मिले तो ये है अलग-अलग government की जो भारत सरकार का भी काफी अच्छे प्रायास है कि जो इस टाइब के प्रोग्राम्स करके awareness पिलाता है for the relief from हलमेंथ infection so thanks friends thank you friends for watching अगर आपको लेक्चर अच्छे लगते है तो जरूर से like करिए valuable comments करिए share करिए, channel को subscribe करिए और pharma rocks whatsapp group जरूर से join करिए 942-678036 whatsapp groups का help line number subscribe करिए channel press करिए bell icon, access करिए study material, test series, video lecture on app, pharma rocks android phone है तो android app download करिए iphone है तो app store पर से download करिए, descriptions box में link मिल जाएगी और फिर भी कोई query हो तो ये number पे आप whatsapp कर सकते है so good luck and all the best ve K जम पर पर फञेस्ट जाशोनी सकते है